नमस्ति दोस्तों, ब्रह्मान के तमाम रहसों में से एक रहस्य ये ग्राटिट्यूट है ग्राटिट्यूट वो है जिसके जड़िये आप अपनी सम्रिद्धी, अपनी खोशिया, अपनी धन, दौलत, अपनी सांति पून जीवन को और ज़्यादा सम्रिद्ध, और ज़्यादा बहतर, और ज़्यादा खुबसूरत बना सकते हैं जिस सक्स ने इस ग्राटिट्यूट को समझा, जिस सक्स ने ग्राटिट्यूट का मतलब को अपनी जिन्दगी में उतारा जिस सक्स ने gratitude को किस तरह से अपने जिन्दगी में हर खन, हर पल किस तरह इसे इस्तिमाल करना है ये समझ लिया उसने मानो जिन्दगी के उन तमाम रहसों में से एक रहसे को जान लिया कहते हैं जो आपके पास मौजूद है अगर आप उससे खुश नहीं है तो यकिन मानो दोस्तों मरते दम तक आप कभी खुश नहीं रह सकते हैं gratitude का मतलब यही है कि जो आपके पास मौजूद है उसके प्रती धन्यवाद का भाव वैक्त करना उसके प्रती फोकस करना उस पर ध्यान देना कि जो चीज आपके पास है उस चीज के लिए शुक्र गुजार होना यह है gratitude अपने समय की मसूद लेखी का मेलेडी बैटी कहती है कि gratitude आपकी जिन्दगी की हर कमी को सम्रिद्धी में बदल देगा पुराने तकलीफों को खुशियों में बदल देगा कन्फ्यूजन को क्लारिटी में और सपनों को विजन में तबदिल कर देगा कहते हैं अगर दिन की सुरुवात आप अगर अच्छे मन के साथ खुश दिली के साथ happiness और gratitude के साथ करते हैं तो आपका पुरा दिन अच्छा जाता है और अगर आप नाराजगी, उदासी और मायूसी के साथ दिन के सुरुवात अगर करते हैं तो आपके पूरा दिन में कुछ न कुछ ऐसा गटना गटती रहती है, जो आपको परिशान करता है, जो आपने जरूरी आपके लाइफ में अनुबब किया होगा। Gratitude एक ऐसा प्रैक्टिस है, जिसके दोरा आप अपनी हर दिन और अपनी पूरी जिन्दिगी को बहतर से बहतर बना सकते हैं। कहा जाता है कि जिस इंसान के अंदर शुकराने का भाव, धन्यबाद का भाव जितना ज़्यादा अधिक होगा, उसके जिन्दिगी में समरित्ति, शुक और सांति का मात्रा भी उतना ही अधिक होता जाता है। ग्रैटिट्यूट के द्वारा आप अपने पूरे जिन्दिगी को खुस हाली में पदल सकते हैं। के लिए आपके जरूरत में आप उसे इस्तेमाल करते हैं। आपको उन तमाम चीजों के पति सिर्फ एक मैजिकल वर्ट ठैंक यूू। कहते रहना है इस वर्ट को अपना बीज मंत्र बनाने और अपने जिन्दिगी के हर खन में हर उस चीज के पति ठैंक यूू। कहते रहें आप देखेंगे किस तरह से ये मैजिकल वर्ट आपके जिन्दिगी को बदल के रख देगा। आज के इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम लोग जानेंगे के ग्राटिट्यूट को किस तरह से अपयोग में लाना है किस तरह से इसे अपने डिली रोटीन में सामिल करना है ग्राटिट्यूट का अगला वीडियो के लिए इंतिजार करें और मैं आप सभी का दिल से अवार्व्यक करता हूं शुक्र दा करता हूं कि आपने अपने टाइम निकाल कर मेरे इस वीडियो को पूरा देखा